असलाम लेकुम स्टूडेंट्स आज हम क्लास एक समर पैक में पेज नंबर 41 को सौल करेंगे सो स्टूडेंट्स ओपन यूर पेज नंबर 41 स्टूडेंट्स हमारे पास क्वेशन नंबर 7 है फाइंड स्केर रूट बाई डवीएन मैथड डवीएन मैथड की जरी से इसकेर रूट फाइंड करें आपके पास क्वेशन ओड में है 5 hole 41 by 64 सबसे पहले तो आप इसका hole खतम कर लेंगे hole खतम करेंगे 64 को 5 से multiply करके जो भी answer आएगा उसमें 41 को add करके देन हमारे पास 361 by 64 आया है तो डवीन मैतर के जरी से करने के लिए हम क्या करते हैं 361 का सबसे पहले लेंगे उसके बाद 64 करेंगे 361 को लेने के बाद हम इसके pair बनानी स्टार्ट करेंगे left hand side से pair बना लिए उसके बाद यहाँ पर ऐसा number of digit जैसे कि मैंने previous में बताया था ऐसा number of digit लेना होता है कि यहाँ पर भी वही number of digit और उपर भी same number of digit लेना होता है तो हमने 11 ले लिए उसके बाद 3 में से 12 बच्चा 64 का pair ऐसे निचे उतार लेंगे 1 प्लास 12 उसके बाद हमने यहाँ पर ऐसा number of digit लेना होता है कि जैसे कि आपके पास बने 29 ऐसा number of digit लेना होता है जिसे 2 के साथ मिला कर उसी number of digit से multiply करें तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर पूरा पूरा solve हो जाए यहाँ फिर next process as it is जैसे हमारे पास चलता है तो हमने 9 लिए जब हमने 29 को 9 से multiply किये तो 261 आगे है और यह 19 हमारे पास 361 का जो है वो square root निकला है इस तरह 64 का as you know 8 multiply 8 करें तो आपके पास आजाता है 64 तो 19 by 8 आए as you know उपर बड़ी रकम है नीचे छोड़ी तो हम इसे मज़ीद डिवाइड करेंगे जो कि यहाँ पर मैंने की है 8 multiplied 8 2s are 16 9 में से 3 3 बचा तो हमारे पास whole में answer आजाएगा 2 whole 3 by 8 तो यह हमारे पास division method की जरीए से था उसके बाद है question number 8 find the square root of the following decimal by division method अब decimal का हमने square root find करने by division method से तो आपने decimal वाली रकम को अंदर राख लिया इसी तरह से pair बनाने start किया तो हमारे पास 5 बच गया अब सबसे पहले आप क्या करेंगे यह जो zero point है इसको उपर shift कर लेंगे उसके बाद आपका division method की जरी से जैसे simple square root होता है इसी तरह से आप find करने लग जाएंगे zero point को उपर लगा दिया 5 ए 2 को 2 से multiply कि 2 2,0,4 अगर हम यहाँ पर 3 ले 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 लेते तो 3,3,0,9 जो कि 5 से बड़ा था तो इसलिए हमने 2 ली है 2,2,0,4 5,1 और यह हमने 33 वाला पेर आज़ इस निचे ले ली है उसके बाद 2 प्लस 2 अब यह zero हमने यह वाला shift की है इसको आपने नहीं remind करना 2, यह 2 और इसके बाद 2 प्लस 2 4 अब यहाँ पर हमने ऐसा number of digit लेना है के जो हमारे पास 133 है या तो 133 आ जाए या फिर इससे छोटी value लेनी है तो हमने 3 लिये 43 को 3 से multiply करें तो 129 आते है अगर हम यहाँ पर 4 लेते तो 44 को जब हम 4 से multiply करते है तो 133 से बड़ी रकम आ जाती तो हमने 43 लिये जब हमने इसको 3 के साथ multiply किया तो हमारे पास 129 as it is carry लिया 13 में से 9, 4 उसके बाद ये 61 वाला पेर नीचे उतारा उसके बाद 43 प्लास ये वाले 3 ये 46 बन गया उसके बाद देखें आपके पास ये 461 है तो हम जानते हैं कि हमने जो यहां पर रकम लेनी है वो ही हमने उपर लेनी है तो अगर हम यहां पर 1 ले लें असानी से तो ये भी 461 और ये भी 461 हो जाएगा 1 लिया इतर भी 1 जब 461 को 1 से multiply किया तो ये हमारे पास पूरे पूरे डिवाइड होगे देन आपके पास तो डेसिमल वाला क्वस्चन था उसका स्केर रूट आपके पास 0.231 तो स्टूडेंट्स ये था आज का हमारा पेज नंबर 41 आई होप आपको समझ जाग गया होगा आपने इसको समर पैग पर इसी तरह नीट नीट करने और इसकी प्रक्टिस भी करनी है तेंक्यू अल्ला फिर ले लिए उसके बाद 2 प्लस 2 अब ये 0 हमने ये वाला शिफ्ट किया इसको आपने नहीं डिमाइंड करना 2 ये 2 और इसके बाद 2 प्लस 2 4 अब यहां पर हमने इस ऐसा नंबर ओफ डिजिट लेना है कि जो हमारे पास 133 है या तो 133 आ जाए या फिर इससे छोटी वैल्यू लेनी है तो हमने 3 लिए 43 को 3 से मल्टिप्लाई करें तो 129 आता है अगर हम यहां पर 4 लेते तो 44 को जब हम 4 से मल्टिप्लाई करतें तो 133 से बड़ी रकम आ जाती तो हमने 43 लिये जब हमने इसको 3 के साथ मल्टिप्लाई किया तो हमारे पास 129 एज इस केरी लिया 13 में से 9, 4 उसके बाद यह 61 वाला पेर नीचे उतारा उसके बाद 43 प्लास यह वाले 3 यह 46 बन गया उसके बाद देखें आपके पास यह 461 है तो हम जानते हैं कि हमने जो यहां पर रकम लेनी है वो ही हमने उपर लेनी है तो अगर हम यहां पर 1 ले लें असानी से तो यह भी 461 और यह भी 461 हो जाएगा 1 लिया इदर भी 1 जब 461 को 1 से मल्टिप्लाई किया तो ये हमारे पास पूरा-पूरा डिवाइड होगे देन आपके पास डिदेसिमल वाला कॉस्चन था उसका स्क्राइब आपके पास 0.231 तो स्टूडेंट्स ये था आज का हमारा पेज नंबर 41 I hope आपको समझ आग गया होगा हमने इसको समर पैक पर इसी तरह नीट-नीट करने और इसकी प्रक्टिक बेज़ देखें